हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल STUDY GYAN पे। तो जैसे कि हमने आपको लगातार asymptotes यानी अनन्त स्पर्शी के क्वेश्चंस कराते जा रहे हैं, तो आज के ये क्वेश्चन भी आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो हमने आपको पिछले लेक्चर में आपको जो क्वेश्चन कराया था उससे सिमिलर क्वेश्चन है ये आपके। I hope आपने पीछे पहले के सारे वीडियो देख रखे होंगे। अगर आपने अभी तक नहीं देखे तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमने asymptotes यानी अनन्त स्पर्शी की PLAYLIST बना रखी है सेपरेट, उसे जाके आप विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप ये क्वेश्चन देख सकते हैं, find the asymptotes of the following का निम्न वक्र की अनंत स्पर्शिया ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो आपको ये इक्वेशन यहाँ पर दे रखी है। तो सबसे पहले हमें क्या देखना पड़ता है, जो हमारी इक्वेशन है इसमें जो आपकी समांतर अनंत स्पर्शी अचर तो नहीं आती, तो वो हमें यहाँ पर देखना है, यानी जो पैरेलल है आपके वो कांस्टेंट आता है या नहीं आता। ठीक है, अगर वो कांस्टेंट यानी अचर आ जाता है तो फिर हम तिर्यक वाला मेथड लगाएंगे यानी ऑब्लिक मेथड लगाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एक्स की मैक्सिमम पावर क्या है आपके तीन यहाँ पर दे रखी है, इसका जो कोफिशिएंट यानी इसका गुणांक है आपके वन है, और वाई की जो मैक्सिमम पावर क्या है यहाँ पर वाई क्यूब यानी इसकी मैक्सिमम पावर थ्री है और इसका जो गुणांक यानी कोफिशिएंट इसका फोर है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर वन माइनस फोर आपकी क्या हो जाएगा माइनस थ्री, और जो कि क्या होता है आपके कांस्टेंट यानी अचर होता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं जो एक्स और वाई की जो अधिकतम घात का गुणांक क्या होता है आपके अचर होता है, इसलिए इनमें समांतर अनंत स्पर्शी यानी पैरेलल asymptotes विद्यमान नहीं होती। ठीक है, अगर ऐसी कंडीशन हो जाती है तो हम वहाँ पर कौन सा मेथड लगाते हैं, हमारा तिर्यक मेथड लगाते हैं यानी ऑब्लिक मेथड लगाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर देखना पड़ता है कि इसकी हाईएस्ट पावर क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी पावर तीन है और यहाँ पर भी दोनों में आप देख सकते हैं इसकी पावर दो और यहाँ पर इसकी वाई की पावर वन, तो ये टू प्लस वन आपकी थ्री पावर, मतलब ये पूरा कंपाउंड आपके किसका तीन पावर का हो गया। ठीक है, यहाँ पर भी वन और यहाँ पर टू, यहाँ पर ये पूरा आपके तीन पावर का हो। ठीक है, ये वाई की पावर तीन पावर होगी। फिर उसके बाद में एक्स की पावर यहाँ पर टू है, यहाँ पर एक्स की पावर वन और ये वन आपकी one plus one two power की होगी। ठीक है, उसके बाद में वाई स्क्वायर आ गया यहाँ पर, तो ये भी आपके टू पावर का, फिर आपके यहाँ पर वन कांस्टेंट आ गया। ठीक है, यानी आप पर यहाँ पर ए भी ए, आपके वन पावर का नहीं है एक भी कोफिशिएंट। ठीक है, यानी तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, तो सबसे पहले हमें तीन पावर के जो हमारे कंपाउंड है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फर्स्ट सेकंड और यहाँ पर ये थर्ड और ये फोर्थ। ठीक है, तो यहाँ पर हम फाइव थ्री मान लेते हैं इसकी, क्योंकि इसकी मैक्सिमम पावर क्या आपके तीन है। ठीक है, तो फाइव थ्री सबसे पहले निकालना होगा, जो इसकी हाईएस्ट पावर रहती है पहले हम उससे निकालते हैं, फिर इसके जो इससे छोटी वाली पावर रहती है जैसे टू है, फिर हम फाइव टू निकालेंगे, फिर वाई वन निकालेंगे, फिर फाइव जीरो निकालेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्या करना होता है, आपको सिंपली यहाँ पर जहाँ पर भी आपके एक्स है वहाँ पर आपको वन रख देना है और वाई की जगह आपको क्या रख देना है, एम रख देना है। अगर आप पिछली क्लासेस लेते जा रहे हैं तो अभी तक तो आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल अच्छी तरह से आ गया होगा। आप भी हमारे साथ ये क्वेश्चन करते रहिए अगर आपने पहले की क्लासेस देख रखी होगी तो। ठीक है, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है जैसा हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हमें एस की जगह वन रख देते हैं, वन का क्यूब आपका वन होगा। यहाँ पर एस की जगह वन रखेंगे तो वन का स्क्वायर वन ही होता है। वाई की जगह एम रखना होगा तो एम हो जाएगा फाइव एम हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में ऐसे एक्स की जगह वन, वाई की जगह एम, तो एम स्क्वायर हो गया। तो यानी क्या हो गया ये एट एम स्क्वायर।
उसके बाद में यहाँ पर फोर वाई क्यूब है, वाई की जगह क्या रख देते हैं हम, एम रख देते हैं, तो यह क्या हो जाता है आपके फोर एम क्यूब हो जाता है, ठीक है। इस प्रकार हमारे यहाँ पर फाइव थ्री निकल जाता है। अब यहाँ पर बाई थ्री फाइव टू की, अब हमें फाइव टू यानी टू पावर का निकालना होगा, तो यहाँ पर एक्स की जगह वन रखते, यहाँ पर आ गया, यहाँ पर एक्स की जगह वन, वाई की जगह एम, थ्री एम हो गया, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर टू, वाई की जगह M, M square, two M square हो गया आपके, ठीक है। फिर वन पावर, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस पूरे कंपाउंड में आपके वन पावर नहीं है, इस कारण ये क्या हो जाता है आपके जीरो हो जाता है। फिर फाइव जीरो यानी जो भी आपका शेष जो भी बचता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें यहाँ पर यहाँ पर माइनस वन बचा है, तो ये हमारा फाइव जीरो यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। फिर आपकी जो हाईएस्ट पावर रहती है उसको हम किसके इक्वल ले लेते हैं, जीरो के। यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइव थ्री है सबसे हाईएस्ट, तो इस पूरे कंपाउंड को हम क्या है जीरो के इक्वल टू यहाँ पर ले लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने फाइव थ्री को यहाँ पर जीरो के इक्वल ले लिया। फाइव थ्री का अभी हमने मान निकाला था, क्या था आपके one minus five M plus eight M square minus four M cube equal to zero. यहाँ पर आप सबको पता है कि सबसे पहले हाईएस्ट पावर आती है फिर स्मॉल पावर आती है, इसलिए हम उसको उस क्रम में जमा देते हैं। हमारे यहाँ पर क्यूब हाईएस्ट पावर, इसलिए हम इसे आगे लिख देते हैं, फिर स्क्वायर, फिर वन पावर, यहाँ पर फिर बाकी का कॉन्स्टेंट, और हमने इसे इस क्रम में यहाँ पर जमा दिया, ठीक है। उसके बाद में आप सबको पता है कि आप इसकी नॉर्मल इसके फैक्टर नहीं निकाल सकते। आप जैसे फैक्टर निकालेंगे तो यहाँ पर आपके फैक्टर नहीं निकल सकते। एक बार आप ट्राई कर लीजिए, इसके फैक्टर आपके वैसे नहीं निकल पाएंगे जैसे बाकियों के निकल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपकी क्या है, यहाँ पर आप एम स्क्वायर जैसे इन दोनों में से कॉमन लेते हैं, यानी अगर आप फोर एम स्क्वायर भी कॉमन ले लेते हैं तो आपकी क्या बचेगा, माइनस फोर प्लस टू, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर वो चीज़ आपकी यहाँ पर नहीं बन सकती, ठीक है, इसलिए हम इसके जो फैक्टर है ना वो अलग टाइप से आपकी हम यहाँ पर निकालने वाले हैं। तो वो कैसे निकालेंगे हम फैक्टर, जैसा कि हमने पिछली क्लासेस में भी आपको बताया था कि इस प्रकार के जब क्वेश्चंस आ जाए तो इसमें फैक्टर किस प्रकार निकालना होता है। तो सबसे पहले तो आपको m की वैल्यू ऐसी सोचनी है जिससे ये पूरा कंपाउंड आपकी क्या है जीरो हो जाए। तो आप यहाँ पर देखेंगे अगर m का मान हम वन रखें, आप रखिए देखिए, अगर हम m का मान वन रखें यानी माइनस फोर प्लस एट, यहाँ पर आपको हम ऊपर यहाँ पर बता देते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर हम m की जगह क्या रखें, आपको वन रखें, ठीक है, यानी तो ये क्या हो जाएगा आपके यहाँ पर देखिएगा minus five plus one equal to zero. अब आप यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपकी क्या है, ये हो जाएगा माइन-, माइनस फोर माइनस फाइव आपके माइनस नाइन, ठीक है, और एट प्लस वन हो जाएगा आपके प्लस नाइन। तो ये आपके क्या हो चुका है, देख सकते हैं आप, ये दोनों कट गए, यानी ये हो गया जीरो हो गया। तो हम कह सकते हैं ये गया, हम m की जगह क्या रखें, वन रखें, तो ये हमारा पूरा जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप साइड में देखिए m की जगह अगर हम वन रखें तो ये पूरा हमारा जीरो हो जाएगा। तो इसे m इक्वल टू वन को हम इस प्रकार लिख सकते हैं, m minus one equal to zero, ये वन आपके इधर आएगा तो माइनस का वन इक्वल टू जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो m minus one equal to zero. तो हमारे यहाँ पर जो ये इक्वेशन बनी एम माइनस वन, अब इसी की मदद से क्या हम इसके फैक्टर निकालेंगे। जैसे कि मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था इसके फैक्टर निकालना, अगर आपको आगे होगा, अगर एक बार इसको भी देख लीजिए आपको और अच्छी तरह से यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या है, हमारा जो m माइनस वन है इसके जरिए हम क्या निकालेंगे, इसके फैक्टर निकालेंगे। हमारे यहाँ पर हाईएस्ट पावर क्या थ्री पावर दे रखी है, इसलिए हम इसे क्या लिख देते हैं, थ्री इन वन लिख देते हैं यहाँ पर m minus one m minus one.
जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमने इसे तीन बार लिख दिया यहाँ पर। उसके बाद क्या करना होता है, आपको ये सब इनकी मदद से इस इक्वेशन को बनाना है। वो कैसे बनाएंगे कि अगर आप यहाँ पर ऐसा कौन सा कंपाउंड इसको मल्टीप्लाई करें जिससे कि ये क्या बन जाए आपके माइनस फोर एम क्यूब बन जाए। तो यहाँ पर आप देखेंगे अगर हम इसे माइनस फोर एम स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे यहाँ पर माइनस फोर एम क्यूब यहाँ पर बन जाएगा। इसलिए हम इसे किससे कर देते हैं, माइनस फोर एम स्क्वायर से कर देते हैं। अब आप यहाँ पर देखिए minus four m square m से इंटू होएगा तो क्या आएगा आपके, यहाँ पर हम ऊपर साइड में बता देते हैं आपको माइनस फोर एम क्यूब आएगा, जो कि हमारे यहाँ पर आ चुका है। पर आप यहाँ पर देखेंगे कि माइनस फोर एम स्क्वायर इस माइनस वन से भी तो इंटू होगा, तो वो क्या आ जाएगा आपके प्लस फोर एम स्क्वायर आ जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्लस का फोर एम स्क्वायर आपके इस कंपाउंड में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करेंगे, इस फोर एम स्क्वायर को हटाना चाहेंगे, या हम ये देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पर एट एम स्क्वायर बन रहा है। तो इस फोर एम स्क्वायर को हम एट एम स्क्वायर बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, फोर एम स्क्वायर और ऐड करना पड़ेगा, जिससे हमारा एट एम स्क्वायर यहाँ पर आ जाएगा। तो उसको बनाने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसको इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं और यहाँ पर इसको फोर एम से मल्टीप्लाई करते हैं। किससे, फोर एम से। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि प्लस फोर एम स्क्वायर आपकी इससे एम से इंटू होएगा, एम फोर एम इस एम से इंटू होएगा तो क्या आएगा आपके प्लस का फोर एम स्क्वायर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, प्लस का फोर एम स्क्वायर यहाँ पर आ जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं four m square plus four m square आपके क्या हो गया, एट एम स्क्वायर यहाँ पर हो गया। तो इस प्रकार हमने ये वाली भी बन गई हमारी, ये कंपाउंड भी आ गया। अब हमें क्या करना है, आप यहाँ पर देखेंगे कि प्लस का फोर एम है, ये माइनस वन से भी इंटू होगा, इससे इंटू होगा तो आपके क्या आ जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आ जाएगा आपके माइनस का फोर एम। क्या आ जाएगा आपके माइनस का फोर एम आ जाएगा। लेकिन हमें यहाँ पर क्या चाहिए, माइनस का फाइव एम चाहिए। इस माइनस के फाइव एम को बनाने के लिए हमें यहाँ पर माइनस एम और चाहिए, जिससे हमारा ये माइनस फोर एम है वो माइनस फाइव एम यहाँ पर बन जाए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसे माइनस वन से इंटू कर देंगे। माइनस वन से इंटू करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं माइनस वन इस एम से इंटू होएगा तो आपके क्या आएगा, माइनस का एम आ जाता है यहाँ पर, ठीक है। माइनस का एम आएगा तो ये क्या बन चुका है आपके माइनस फाइव एम यहाँ पर बन चुका है। अब इस माइनस वन ये आपके माइनस वन से इंटू होएगा तो आपके क्या आएगा, प्लस वन यहाँ पर आ जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये आपकी जो इक्वेशन है ये बन आपके चुकी है। क्या अब हमारे फैक्टर आसानी से निकल जाएंगे। यहाँ पर आप देखिए माइनस फोर एम क्यूब आ रहा है, plus four m square plus four m square आपके एट एम स्क्वायर हो गया, माइनस फोर एम और माइनस एम आपके माइनस फाइव एम हो गया और ये प्लस वन। इस प्रकार यानी जो हमने फैक्टर निकाले, जो फैक्टर की इक्वेशन पहले हमने निकाली वो हमारी लगभग अभी तो सही जा रहा है हमारे, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी minus sorry m minus one है, यहाँ पर भी एम माइनस वन है, यहाँ पर भी एम माइनस वन है। तो इन तीनों को क्या ले लेते हैं हम, कॉमन ले लेते हैं। तो एम माइनस वन को हम इन तीनों में से कॉमन ले लेते हैं तो हमारे कोष्टक में यहाँ पर क्या बचता है, माइनस फोर एम स्क्वायर, यहाँ पर हमारे बचता है फोर एम ठीक है, और यहाँ पर हमारे बचता है माइनस वन, ठीक है, ये हमारे यहाँ पर माइनस वन यहाँ पर बचा, ठीक है। तो अब और इक्वल टू यहाँ पर जीरो, क्योंकि आप सबके पता है यहाँ पर इक्वल टू जीरो चलते आ रहे हैं, ठीक है। अब हमें इससे फैक्टर निकालने हैं, तो अब फैक्टर निकालना हमारा आसान हो जाएगा। पहले हमारे फैक्टर नहीं निकल पा रहे थे इसके कारण, लेकिन अब इसकी मदद से हम फैक्टर यहाँ पर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे m minus one, m minus one equal to zero, इसके कारण तो हमारे यहाँ पर एक फैक्टर तो हमारे यहाँ पर आसानी से निकल चुका है, वो क्या, एम माइनस वन को आप इक्वल टू जीरो लेंगे तो आपके एम इक्वल टू वन आ जाएगा, यानी एम का हमारा एक मान तो आ गया। अब हमें इससे और एम के मान चाहिए, तो अब हमें इससे सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसके फैक्टर निकालने के लिए माइनस फोर एम स्क्वायर, सबसे पहले तो हमें इसे प्लस में बदलना होगा, जिससे क्या हमारे फैक्टर वो आसान तरीके से निकले। तो इसके लिए क्या करते हैं, इसको प्लस में बदलने के लिए इस पूरी इक्वेशन को हम माइनस से इंटू कर देते हैं। किससे, माइनस से जैसे इंटू करते हैं तो यहाँ पर ये आपके फोर एम स्क्वायर, ये प्लस माइनस में चेंज हो जाएगा और ये माइनस प्लस में चेंज हो जाएगा। और यहाँ पर आपने माइनस से मल्टीप्लाई करा तो वो इक्वल टू जीरो चल जाएगा आपके, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा आपके, यहाँ पर आप देख सकते हैं माइनस, यहाँ पर एम माइनस वन तो आपके यहाँ पर है ही, और ये इसको हमने माइनस से इंटू करा, यहाँ पर क्या आ गया आपके four m square minus four m ये प्लस वन, ठीक है, यहाँ पर आपके आ चुका है, क्योंकि इसे हमने माइनस से यहाँ पर मल्टीप्लाई यहाँ पर हमारे कर दिया है, ठीक है। उसके बाद में क्या होगा, यहाँ पर आप देखिए इसके हम हम फैक्टर निकालेंगे, यहाँ तो आपके एम माइनस वन है ही, अब आप इसके फैक्टर निकाल के देखिए तो आपकी यहाँ पर टू एम माइनस वन, ये किसका फॉर्मूला बन रहा है आपके टू एम माइनस वन का होल स्क्वायर का। एक बार आप देखिए, पर टू एम माइनस वन का आप होल स्क्वायर खोलेंगे तो आपकी ये इक्वेशन बनती है। एक बार देखिएगा आप, टू एम का आपके क्या हो जाएगा यहाँ पर टू एम का स्क्वायर फोर एम स्क्वायर, ठीक है। फिर माइनस वन का स्क्वायर आपके प्लस वन होता है, फिर टू ए बी के जरिए क्या हम यहाँ पर करेंगे तो टू टू एम यहाँ पर आपके आ जाएगा फोर एम, ठीक है, जो कि हमारे यहाँ पर आ चुका है। तो इस प्रकार हम इस इक्वेशन को क्या लिख सकते हैं, टू एम माइनस वन का होल स्क्वायर यहाँ पर लिख सकते हैं। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर आपकी क्या एम माइनस वन, यहाँ पर आपकी क्या ये टू एम माइनस वन का होल स्क्वायर, तो इस two minus two m minus one को हम क्या दो बार लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक ही बात होती है आपकी, ठीक है। तो इसके होल स्क्वायर को हम क्या है यहाँ पर दो बार यहाँ पर लिख देते हैं। अब इसे इन तीनों को क्या आपको इक्वल टू जीरो ले लेना है, जिससे हमारे एम का मान आ जाए। तो आप यहाँ पे एम के इक्वल टू लेंगे तो आप देखते हैं एम माइनस वन को इक्वल टू जीरो लेंगे तो वन आता है। उसके बाद में यहाँ पर आप टू एम माइनस वन को यहाँ पर इक्वल टू जीरो लेंगे तो आपकी क्या आएगा, हाफ मान आएगा। क्या आएगा, हाफ। एक बार हम यहाँ पर आपको साइड में बता देते हैं, आप देख सकते हैं कि टू माइनस वन एम को आप इक्वल टू जीरो लेंगे तो आपके क्या आएगा, two m equal to one, और यहाँ पर एम का मान क्या आ जाएगा आपके, हाफ यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारे यहाँ पर ये क्या आ गया, हाफ आ गया, और ये भी तो क्या आएगा आपके, हाफ आएगा। तो इस प्रकार हमारे एम के तीन मान निकल के आते हैं, एक तो प्लस का वन, और एक हाफ, और एक और मान हाफ। अब मैंने कहा था कि अगर आपके एम के तीनों मान अलग अलग हो तो वहाँ पर आपकी पहली वाला फॉर्मूला लगता है, ठीक है, और अगर आपके दो मान सेम हो तो आपके सेकंड वाला फॉर्मूला लगता है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पर पहला मान है वो अलग है, तो एम इक्वल टू वन पे हमारा पहला वाला फॉर्मूला लगेगा। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों मान हमारे यहाँ पर सेम है, हाफ और यहाँ पर हाफ, ठीक है, तो हमारे यहाँ पर सेकंड वाला फॉर्मूला लग जाएगा। इसके लिए ज़रूरी कि आपने हमारी पहली क्लासेस देख रखी हो, हमें पता है कि ज़्यादातर स्टूडेंट्स ने देख ली होगी, अगर तभी नहीं देखे तो उसका लिंक आपको PLAYLIST में मिल जाएगा, जिसमें हमने पहले वीडियो में आपको पूरा अनन्त स्पर्शी बताया था, यानी Asymptotes होती क्या है, उसके जितने भी मेथड होते हैं, उसकी वर्किंग प्रोसेस और सब भी बताई थी, और, और भी बहुत सारे हमने क्वेश्चंस कराए, इसलिए आपको पहले की वीडियो देखना जरूरी होता है। यहाँ पर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पर तीनों मान आ गए। अब हम यहाँ पर हम m इक्वल टू वन पे सबसे पहले निकालते हैं। M इक्वल टू वन पे हम लगाएंगे पहला वाला फॉर्मूला, जिसमें हमारे तीनों मान अलग होते हैं। ऐसे ही क्वेश्चन हमने पिछले वीडियो में भी आपको कराया था। ये एक तरह से आपका रिवीजन हो जाएगा इसके जरिए, क्योंकि एक जैसे क्वेश्चन करने पे क्या आपको वो क्वेश्चन बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। और ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछे जाते हैं, लगातार पूछे जा रहे हैं, तो आप इनकी प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं m इक्वल टू वन पे निकालते हैं। इसका फॉर्मूला क्या होता है आपके, इसमें हम पहला वाला फॉर्मूला लगा रहे हैं सी अपॉन में वन फैक्टोरियल आपके फैक्टोरियल का चिन्ह होता है, फाइव थ्री डैश डैश मतलब इसका एक बार डिफरेंशियल हो रहा है, यानी एक बार अवकलन हो रहा है, m plus five two m equal to zero, ठीक है। अब इसमें फॉर्मूले में हमें सारे मान रख देने हैं। हमारे यहाँ पर सी वन फैक्टोरियल आप जानते हैं कि वन ही होता है, फाइव थ्री डैश निकालना है, तो हमें फाइव थ्री तो हमने जब क्वेश्चन की शुरुआत में फाइव थ्री निकाल लिया था, जैसे कि आप जाके देख सकते हैं फाइव थ्री हमने क्या निकाला था, ये चीज़ निकाली थी। आप क्वेश्चन की शुरुआत में देखिए हमने वहाँ पर फाइव थ्री निकाला था। उसके बाद में हमें यहाँ पर फाइव थ्री डैश चाहिए। फाइव थ्री डैश का मतलब क्या है, इस फाइव थ्री का हम क्या कर देते हैं, एक बार डिफरेंशियल यानी इसका एक बार अवकलन कर देते हैं। अब आपको इसका डिफरेंशियल यानी अवकलन करना होगा, यानी वन का आपका जीरो हो जाएगा, फाइव एम का आपका फाइव, एट एम स्क्वायर का आपका सोलह एम हो जाएगा यानी सिक्सटीन एम हो जाएगा, फोर एम क्यूब का आपका ट्वेल्व एम स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब इस वैल्यू को क्या हम यहाँ पर रख देते हैं, क्या है हमारे minus five plus sixteen m minus twelve m square. यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर फाइव थ्री डैश की जगह ये वैल्यू रख दी। उसके बाद में हमें यहाँ पर चाहिए फाइव टू भी चाहिए, फाइव टू की वैल्यू। तो आप क्वेश्चन की शुरुआत में देखें हमने वहाँ पर फाइव टू भी निकाला था, हमने वहाँ पर फाइव वन भी निकाला था, फाइव जीरो भी निकाला था, ठीक है। तो वहाँ पर फाइव टू की वैल्यू क्या निकाली थी हमने, one minus three m plus two m square, तो उसे हम यहाँ पर रख देते हैं। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं हम यहाँ पर एम इक्वल टू वन पे निकाल रहे हैं, तो हम यहाँ पर एम का मान क्या रख देते हैं, सब जगह वन रख देते हैं। तो यहाँ पर माइनस फाइव, यहाँ पर वन की वैल्यू रखने पर सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व हो जाएगा आपके, एम की जगह आपने वन रखा तो एम वन का स्क्वायर आपके वन होता है, ठीक है। हम आपको बिल्कुल यहाँ पर बारीकी से समझा रहे हैं जिसमें यहाँ पर हर स्टूडेंट्स को समझ में आए। और अगर अभी तक आपको यहाँ तक समझ में आ चुका है प्लीज़ इस सेशन को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप बाद में लाइक करना भूल जाते हैं, इसलिए अभी लाइक इसे कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पर देखते हैं वन माइनस थ्री एम की जगह भी आपको क्या रख देना है, वन रख देना है, तो आपके थ्री हो जाएगा, फिर प्लस में टू एम स्क्वायर, तो m की जगह हम यहाँ पर वन रख देते हैं, हमारे यहाँ पर टू हो जाएगा, ठीक है, इक्वल टू जीरो। जब आप इसे सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर आपके क्या आता है, minus c plus zero equal to zero, यानी यहाँ पर हम सी का मान क्या आ चुका है हमारे यहाँ पर जीरो आ चुका है। फिर आप सबको पता है कि हमें जब हम सी का मान यहाँ पर निकाल लेते हैं फिर उसे हमें स्पर्श रेखा की समीकरण यानी टेंजेंट की इक्वेशन में रखना होता है। वो क्या होती है हमारी y equal to m x plus c. हमारे यहाँ पर m का मान वन दे रखा है तो हम यहाँ पर वन रख देते हैं, वन इंटू एक्स आपकी एक्स ही हो जाता है, प्लस में c का मान अभी हमने जीरो निकाला, तो इस प्रकार हमारी क्या बन चुकी है एक और इक्वेशन y y equal to x यहाँ पर बन चुकी है। आप इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं कि हो सकता है कि आपके आंसर में वो दे रखा हो कि y minus x equal to zero, दोनों प्रकार से आपके आंसर देख सकते हैं बुक में। कैसे y इक्वल टू एक्स, अगर x इधर ले जाएंगे हम माइनस का हो जाएगा इक्वल टू में जीरो, ठीक है, तो y minus x equal to zero. तो ये आपकी एक इक्वेशन यहाँ पर निकल के आ चुकी है। हमें क्वेश्चन में क्या पूछ रखा है कि अनंत स्पर्शियाँ निकाली यानी Asymptotes. तो अभी हमने यहाँ पर स्पर्श रेखा की समीकरण निकाली जिससे हमारी क्या निकल जाती है, अनंत स्पर्शी यानी Asymptotes निकल जाती है। तो ये हमारी पहली Asymptotes तो हमारे यहाँ पर आ चुकी है, यानी पहली अनंत स्पर्शी आ चुकी है। किसके मान पे, m इक्वल टू वन के मान पे। अब हमें निकालना है हाफ, जो हमारी दो वैल्यू और थी हाफ और यहाँ पर भी हाफ, तो इन दोनों का हम एक कंबाइंड एक ही फॉर्मूला लगेगा क्योंकि आपकी ये दोनों क्या सेम है, इसलिए हम एक ही फॉर्मूले के जरिए इन दोनों के मान यहाँ पर निकाल देंगे। वो कैसे, वो ऐसे जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं m इक्वल टू हाफ पे हमें यहाँ पर सेकंड वाला फॉर्मूला लगाना होगा। जब हमारे दो मान सेम हो जाते हैं तो हमें ये फॉर्मूला लगाना होता है जो कि क्या हमारे सी स्क्वायर अपॉन में two factorial five three double dash, double dash का मतलब इसका क्या हो रहा है, दो बार अवकलन हो रहा है, प्लस में c upon one factorial five two dash m plus five one m equal to zero, ठीक है। अब हमें इनके सबके मान रख देते हैं। यहाँ पर सी स्क्वायर अपॉन में आपके क्या आ जाएगा टू, क्योंकि टू का फैक्टोरियल क्या होता है टू ही होता है। फिर five three double dash, five three double dash के लिए क्या है हमें जो हमारे फाइव थ्री डैश ऊपर अभी निकाला था, ऊपर वाले मेथड में आपने देखा था हमने ऊपर फाइव थ्री डैश निकाला था, ठीक है। तो फाइव थ्री डैश में क्या हम एक बार और अवकलन कर देंगे तो हमारे यहाँ पर फाइव थ्री डबल डैश आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं माइनस फाइव का आपका डिफरेंशियल यानी अवकलन जीरो होगा, सिक्सटीन एम का आपका सिक्सटीन हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व एम स्क्वायर का आपका ट्वेंटी फोर एम यहाँ पर डिफरेंशियल हो जाएगा। उसके बाद में हमें यहाँ पर निकालना है फाइव टू डैश भी निकालना है। यहाँ पर हमने फाइव टू का मान आपने ऊपर देखा था, उसका क्या कर देना है एक बार अवकलन, डैश का मतलब एक बार अवकलन, ठीक है। यहाँ पर वन का आपका जीरो, माइनस थ्री एम का आपका थ्री हो जाएगा, प्लस टू एम स्क्वायर का आपके क्या हो जाएगा प्लस फोर एम यहाँ पर हो जाएगा। फिर फाइव वन, आप शुरुआत में देखेंगे हमने वहाँ पर फाइव वन का भी वैल्यू निकाली थी, वो क्या थी हमारी जीरो थी, ठीक है। अब जो हमने तीनों वैल्यू निकाली five three double dash, five two dash और फाइव वन, इन तीनों को क्या हम इस इक्वेशन में यहाँ पर रख देते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं इन तीनों को हमने यहाँ पर रख दिया। अब आपको क्या एम की जगह क्या रखना है, हाफ रखना है, तो हम यहाँ पर एम की जगह हाफ रख देते हैं, यहाँ पर भी एम की जगह हाफ रख देते हैं। फिर से हम आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर टू से आपके ट्वेंटी फोर आपके ट्वेल्व यहाँ पर आपके आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर टू से आपके यहाँ पर ये फोर टू आर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम फिर से सॉल्यूशन करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं c square upon two, sixteen minus twelve आपके क्या आ जाएगा फोर हो जाएगा, प्लस में सी यहाँ पर माइनस थ्री प्लस में टू आपके माइनस वन हो जाएगा इक्वल टू जीरो। जब आप इसे आगे सोल्व करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं टू से यहाँ पर फोर आपके टू आर यहाँ पर कट जाएगा, क्या आता है आपके two c square minus c equal to zero. जब आप इन दोनों में से सी कॉमन ले लेते हैं, सी कोष्टक में Two c minus one equal to zero. अब आपको क्या है, इन दोनों को ही, जैसे आपके यहाँ पर सी आ रहा है और यहाँ पर टू सी माइनस वन है, आप इन दोनों को क्या ले लेते हैं, इक्वल टू जीरो ले लेते हैं। जैसे आप इक्वल टू जीरो लेते हैं तो यहाँ पर सी का मान क्या आ जाता है हमारे जीरो यहाँ पर आ जाता है, और यहाँ पर हमारे टू सी माइनस वन से सी का मान क्या आता है आपके हाफ आता है। इस प्रकार हमारे सी की क्या दो मान निकल जाते हैं। एक बार आप लेके देखिएगा, यहाँ पर आपके सी का मान इक्वल टू जीरो लेंगे तो हमारे यहाँ पर जीरो आ जाएगा, और टू सी माइनस वन को इक्वल टू जीरो लेंगे तो हमारे यहाँ पर सी का मान हाफ आ जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सी का मान एक तो जीरो आ गया, टू सी माइनस वन को इक्वल टू को जीरो हमने लिया, यहाँ पर टू सी इक्वल टू यहाँ पर माइनस वन आपके इधर जाएगा तो प्लस का वन, और यहाँ पर हमारे सी का मान क्या निकल के आता है, हाफ निकल के यहाँ पर आता है। अब हमारे क्या है, हमें इन दोनों को क्या रखने हैं, y equal to m x plus c यानी स्पर्श रेखा की जो समीकरण है यानी टेंजेंट की जो इक्वेशन उसमें रखना होगा। अब हमारे यहाँ पर c के मान के दो दे रखे, तो हमें यहाँ पर दो इक्वेशन यहाँ पर हमारी बनी। तो सबसे पहले आपको c इक्वल टू जीरो पे निकालना है। तो m का मान हमारे शुरुआत में क्या दे रखा था, क्योंकि हम m इक्वल टू हाफ पे निकाल रहे हैं, तो m का मान हमारे हाफ एक्स प्लस में c का मान क्या निकाला जीरो, और यहाँ पर आपकी क्या इक्वेशन बन जाती है, यहाँ पर आप इसको टू वाई से मल्टीप्लाई होगा, वज गुणा होगा, two y equal to x यहाँ पर, ठीक है। हो सकता है कि आपकी बुक में इस प्रकार से भी दे रखा हो two y minus x equal to zero, दोनों प्रकार से आपके आंसर राइट होते हैं, यहाँ पर आप कोई सा भी यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में हमें यहाँ पर हाफ पे भी निकालना होगा, यहाँ पर हमारे m की वैल्यू क्या है हाफ है और c का मान हमारे यहाँ पर क्या है हाफ, ठीक है। ये दोनों ही आपके टू कॉमन आके आपके y से इंटू होगा टू वाई आ जाएगा equal to x plus one, तो आपकी यहाँ पर ये एक और फॉर्म आ गई। हो सकता है कि बुक में इसे भी प्रकार से दे सकता है कि two y minus x minus one equal to zero, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों आंसर आपके राइट होते हैं। यहाँ पर आपके एक्स भी इधर आ गया, प्लस वन भी आपके इधर आ गया, तो ये minus x minus one equal to zero हो जाता है, ठीक है। तो ये आपके हमने शुरुआत में एम इक्वल टू वन पे एक आपको अनंत स्पर्श यानी Asymptotes निकाली थी, और ये आपके दो और Asymptotes यहाँ पर आपके आ चुके हैं। तो आपने ये देखा, ये क्वेश्चन आपके बिल्कुल सिंपल था। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट वीडियो से क्या है आपके लिमिट मेथड, जो हमारा सीमा वाला नियम होता है अनंत स्पर्शी निकालने का, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उसे हम यहाँ पर कराने वाले हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो का लिंक क्या है जल्दी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब तक आपका नेक्स्ट वीडियो आता है तब तक क्या आपकी जो ये बुक है Differential Calculus यानी Avkalan ganit, इसके हमने कई ऑलरेडी चैप्टर करा चुके हैं। जैसे कि हमने आपको Pedal Equation यानी पदिक समीकरण पूरा ही कंप्लीट करा दिया, जिसमें आपके Pedal Equation साथ में चाप की लंबाई के अवकलज यानी derivative of length of an arc पूरा कंप्लीट करवाया है हमने। आप जाके देख सकते हो, उसकी PLAYLIST का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे आप डिस्क्रिप्शन में स्क्रॉल करेंगे तो आपको लास्ट में वहाँ पर सभी जो आपकी Differential Calculus में जितने भी हमने चैप्टर्स कराए उन सबके मिल जाएंगे। एक साथ में हमने वक्रता यानी कर्वेचर आपके अभी चल रहा है, साथ में आंशिक अवकलन यानी पार्शियल डिफरेंशियल के पूरे चैप्टर हमने वहाँ पर करा दिए, तो आप है ना उनको भी विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। और अगर आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, उस सेशन को लाइक करना ना भूलें।